बड़ी खबर हाथरस हादसे को लेकर, भगदड़ के मामले को लेकर बड़ी जानकारी ये है कि ये मामला अब इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंच गया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट में दाखिल की गई है याचिका। आपको बता दें कि न्यायिक जांच कराने की मांग यहां पर उठाई गई है और जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, ये भी मांग यहां पर उठाई गई। तो ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दे रहे हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंच गया है ये पूरा मामला और यहां पर याचिका दाखिल की गई है। साथ ही साथ मुआवजे को लेकर भी यहां पर मांग की गई है। और आपको बता दें कि न्यायिक जांच हो, जो लोग दोषी हैं, जो लोग जिम्मेदार हैं, उन पर कार्रवाई की जाए, ये भी मांग उठाई गई। तो हाईकोर्ट के साथ साथ Supreme court भी यूपी के हाथरस में हुई भगदड़ का मामला पहुंच गया है। जनहित याचिका यहां पर दाखिल की गई है, जिसमें पांच सदस्यीय एक्सपर्ट कमेटी से Supreme court के रिटायर्ड जज की निगरानी में जांच कराने की मांग की गई। इस घटना पर यूपी सरकार से स्टेटस रिपोर्ट की मांग की गई है। याचिका में घटना के लिए जिम्मेदार लोगों और अधिकारियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई किए जाने की मांग उठाई गई। याचिका में ऐसे समारोह के आयोजनों के लिए एक गाइडलाइन बनाने की मांग उठाई गई है। Supreme court के वकील विशाल तिवारी ने दाखिल की है याचिका। उत्तर प्रदेश के हाथरस में भोले बाबा के सत्संग के बाद मची भगदड़ मामले में एफ I R दर्ज कर ली गई है। पुलिस की एफ I R में सत्संग के आयोजनकर्ता मुख्य सेवादार देव प्रकाश मधुकर का नाम है, लेकिन एफ I R में बाबा सूरजपाल का नाम भी नहीं है। आपको बता दें कि पुलिस की एफ I R के मुताबिक सत्संग के लिए अस्सी हजार श्रद्धालुओं की भीड़ इकट्ठा करने की परमिशन मांगी गई थी, लेकिन सत्संग में ढाई लाख से ज्यादा लोगों की भीड़ इकट्ठा हुई। एफ I R के मुताबिक एफ I R में बाबा के सेवादारों पर सबूत मिटाने का भी आरोप लगा है। आरोप यह है कि हादसे के बाद मौके पर बिखरे पड़े चप्पल और जूतों को उठाकर पास के खेत में फसलों के बीच छिपाया गया। तो हाथरस घटनास्थल पर मुख्यमंत्री भी जाएंगे, ये एक और जानकारी आपको दे दें। हाथरस में हुए हादसे से तुरंत पहले का एक वीडियो भी सामने आ गया है, जिसमें बड़ी तादाद में लोग सूरजपाल उर्फ भोले बाबा की कार के पीछे भागते दिख रहे हैं। फिलहाल बड़ी खबर यह है कि हाथरस घटनास्थल पर सीएम योगी भी जाएंगे, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी जाएंगे और ग्यारह बजे के आसपास बताया जा रहा था कि वो जाएंगे और जनप्रतिनिधियों से भी पहले मुलाकात करेंगे, उसके बाद घायलों से भी मुलाकात कर सकते हैं सीएम योगी, ये जानकारी मिली है।
तो लगातार मुख्यमंत्री नजर बनाए हुए हैं इस हादसे को लेकर। हालांकि आपको बता दें कि मरने वालों की संख्या, जो मृतकों की संख्या है, वो भी आंकड़ा अब बढ़ रहा है। एक सौ सोलह लोगों की मौत की पुष्टि रात में हुई थी, अब एक सौ इक्कीस ये आंकड़ा हो चुका है। यानी कि जो लोग हॉस्पिटलाइज्ड हैं वो काफी क्रिटिकल कंडीशन में हैं, गंभीर स्थिति में हैं।